दोस्तो शेन वार्न की बड़ताओं पर आपका क्या कहना है नीचे कॉमन बॉक्स में जरूर बताएं साथ ही इंडिया इस बेस्ट जरूर लखे कॉमन बॉक्स में और इस वीडियो को लाइक जरूर करें पंद विकेट की पीछे अक्सर स्टम्स लेने में या कैज पकरने में जोगलती कर जाते हैं लेकिन इस बार वो विकेट की पीछे लगातार बोलते रहने के लिए निशाने पर है उस्ट्रेलिया के दो पूर विकेट की पीछे लगातार बात करते रहते हैं जिससे उस्ट्रेलिया इस बार वो ने कहा कि पंद को कम से कम बॉलर के बॉल डालने के दौरान अपनी जुबान बंद रखनी चाहिए दरसल ये वाकिया तब घटा जब चायकाल से कुछ मिनिट पहले अपना पहला मैच खेल रहे वशिंटन सुन्दर बॉलिंग कर रहे थे इस दौरान पंद इस युवा खिलाडी का उचसाब बनाने के लिए लगातार बोल रहे थे इस से बलेवाजी अपना मौजूद मैथियू वड और अपनी एक आगरिता नहीं बना पा रहे थे ऐसे में उन्होंने एक मौके पर बलेबासी करने से मना कर दिया और कहा कि जब तक पंद बूलना बंद नहीं करेंगे वो अपना बैटिंग गार्ड नहीं लेंगे इसके बाद मार्क वो और शेन वॉन ने इस पर चर्चा शुरू कर दी वो ने कहा कि विकेट कीपर के बात करते रहने से मुझे समस्या नहीं है लेकिन ये तब नहीं होना चाहिए जब बॉलर बॉलिंग फेकने के लिए बिलकुल तयार हो तब आपको जुबान अपनी बंद रखने ही चाहिए तो दोस्तों क्या आपको भी लगता है कि रिशेप बंद ने गलती की है तो नीचो गर्मन वर्क्स में ज़रूर बताएं साथ ही इंडिया के लिए इस वीडियो को लाइक सरू करें